हेलो एवरीवन, सबने दिवाली बहुत धूमधाम से मनाई होगी। सबको दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज मैं बनाऊँगी कुछ हल्का, वो है सैलड। मैं यहाँ बनाऊँगी स्प्राउट्स का सैलड विद healthy डिप, जो आपका मील रिप्लेसमेंट का भी काम करेगा, टेस्ट भी देगा, जल्दी भी बनेगा, अच्छा भी बहुत है। चलो किचन में चलते हैं और बनाना शुरू करते हैं। मैं यहाँ पर क्रीमी healthy sprout salad बनाऊंगी। मैंने ये स्प्राउट्स ले लिए हैं। ये स्प्राउट्स मैंने अपने घर पर ही करे थे, हरी वाली दाल से स्प्राउट्स करे हैं। अब मैं इनको एक बार वॉश कर लूँगी। वॉश करने के बाद हमें इन्हें स्टीम करना है। मैं आपको बताऊंगी कि इसको कुकर में कैसे स्टीम करते हैं। अगर आपके पास स्टीमर है तो ईज़िली आप पानी डालो, स्टीमर प्लेट में रखो, टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में आपके स्टीम हो जाते हैं। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आपको कुकर में कैसे स्टीम करने हैं, तो आप इसको वॉश करके कुकर में डाल दो, इसमें नमक डाल दो, हल्दी पिंच ऑफ <clears throat> हल्दी डालनी है तो डाल सकते हो, ऑप्शनल है, उससे थोड़ा सा कलर आ जाता है। और हमने इसमें डालना है थोड़ा सा पानी। पानी डाल के हम कुकर की लिड लगा देंगे। लिड लगा के हमें क्या करना है, इसके विसल को रिमूव कर देना है। और इस टाइम में हम थोड़ा सा नमक भी ऐड कर लेंगे। अब हम कुकर को गैस पे रख देंगे। हम दो मिनट के लिए फुल गैस पे रखेंगे, फिर गैस को सिम कर देंगे। टेन टू फिफ्टीन मिनट्स हम गैस को सिम ही रहने देंगे। इतनी देर में हमारे ये क्या है, जो स्प्राउट्स हैं वो सॉफ्ट हो जाएंगे।
ये
देखो स्प्राउट्स जो हैं अच्छे से कुक हो चुके हैं, इसमें पानी भी नहीं है। हमें इसमें पानी बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना, बिल्कुल कम भी नहीं डालना। कम डालेंगे तो ये जलने लग जाएंगे। बहुत ज़्यादा पानी डालने से हमें सैलड बनाने में दिक्कत होगी, वो अच्छा भी नहीं लगेगा और इसके जो सारे न्यूट्रिएंट्स हैं वो पानी में ही आ जाएंगे और पानी को यूज़ नहीं करता। अब चलो इसके लिए वेजेस कट कर लेते हैं।
मैंने यहाँ पर एक एप्पल लिया, एप्पल से थोड़ा सा टैंगी फ्लेवर आता है। अनियन, टमाटो, कुकुम्बर, मेरे पास येलो बेल पेपर थी वो लिया और मैंने कैरेट लिया।
अब हम सैलड की dressing प्रिपेयर करेंगे। dressing डालने से क्या होता है, जो हमारा सैलड है वो क्रीमी बनता है, टेस्ट में बहुत अच्छा लगता है, इससे बच्चे भी बहुत खुश होकर खा लेते हैं। मैंने अपने चैनल पर बहुत सारी ड्रेसिंग्स आपको बताई हुई हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अब मैं यहाँ पर वीगन मेयो प्रिपेयर कर रही हूँ, वो जो बनेगी सिर्फ काजू से। एक कप काजू को पाँच से छः घंटे के लिए सोक करना है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम ना हो तो एक आधे घंटे के लिए आप तेज़ गर्म पानी में सोक कर सकते हो। सोक करने के बाद ग्राइंडर जार में हमें काजू लेने हैं, उसमें हमें सॉल्ट, ब्लैक पेपर, एक छोटी सी हरी मिर्च और थोड़ा सा नींबू का रस डालना है और पानी डाल के हमें इसकी अच्छी सी पेस्ट बना लेनी है। फिर थोड़ा पानी डाल के हमें इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेना है। फिर इसको बाउल में ट्रांसफ़र करके हम इसमें ऐड करेंगे ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स। इसमें को हम मिंट फ्लेवर भी दे सकते हैं, इसमें मिंट डाल के। हमारा सैलड की dressing का बेस रेडी हो गया है। अब मैं ये एक जार ले रही हूँ। जार में मैंने जो ये मेयो बनाई थी वो डाल रही हूँ अब हम इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स वो डालेंगे। इसमें मेरे पास मिंट में प्रिपेयर थी, थोड़ा सा मैं मिंट का फ्लेवर देने के लिए वो भी ऐड कर रही हूँ। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ काला नमक, चाट मसाला, वन स्पून छोटा वाला हनी और इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा लेमन और इसको अच्छे से हम कर लेंगे मिक्स। इसमें मैं ऑलिव ऑयल इसलिए नहीं ऐड कर रही कि काजू में अपना ही ऑयल है, तो उससे हमें जो ऑयल चाहिए, जितना फैट कंटेंट चाहिए वो हमें उससे मिल जाएगा। अब हम एक बड़ा सा बाउल लेंगे, उसमें हम पहले स्प्राउट्स ऐड करेंगे, उसके बाद जो हमारी कट वेजेस हैं वो ऐड कर देंगे। अब हमने जो dressing प्रिपेयर करी है वो इस सैलड में हम मिला देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे रोस्टेड पीनट्स। आप चाहो तो इस टाइम में पॉमीग्रेनेट भी ऐड कर सकते हो, उसका भी टेस्ट अच्छा लगता है। पीनट से क्रंच आता है, ऐड करके उसको मिक्स करेंगे और अब आप आप इसको सर्व कर सकते हो।
ये जो मैंने काजू मेयो प्रिपेयर करी है dressing के लिए, ये मैंने काफ़ी ज़्यादा कर ली थी क्योंकि मुझे इससे आगे सैंडविचेस भी बनाने थे। इतने सैलड के लिए 15 काजू जो हैं, 12 टू 15 काजू सफिशेंट रहते हैं इस dressing से। अगर आपके पास sprouts नहीं है तो आप वेजेस, ब्रोकली, बेल पेपर्स डाल के भी आप अपना सैलड अच्छा सा बना सकते हो। healthy खाइए, healthy रहिए। बाय।